नमस्कार, मैं राजमोहन, आप देख रहे हैं Bihari news बिहार। बिहार में कोरोना जो है वो रफ्तार में अभी भी है, उसका रफ्तार धीमा पड़ता नजर नहीं आ रहा है। पिछले 24 घंटे में दो नए संक्रमित मरीज पूरे बिहार से मिले हैं और इन्हें नए मरीजों की संख्या के साथ ही बिहार में अब कोरोना की कुल संख्या संतावन हजार दो सौ सत्तर पर पहुंच चुकी है। बिहार में अब मामला गंभीर होता जा रहा है, लेकिन यहाँ पर एक और देखने वाली बात होगी कि बिहार में पिछले 24 घंटे में पैंतीस हजार से ज़्यादा जांच किए गए हैं। ये अपने आप में एक रिकॉर्ड है, जहां मामला पहले दस हज़ार, बीस हज़ार तक पहुंचा था, फिर बाईस हज़ार तक गया था, कल अट्ठाईस हज़ार गया था, लेकिन आज जो है वो पैंतीस हज़ार के जांच को बिहार ने टच किया है। पहले एक नज़र डालते हैं कि किस जिले से कितने नए संक्रमित मरीज मिले हैं उस पर। अररिया उनतीस, अरवल चौदह, औरंगाबाद तिरपन, बांका उनतीस, बेगूसराय उनहत्तर, भागलपुर एक सौ सत्तर, भोजपुर पचास, बक्सर छियासठ, दरभंगा सड़सठ, देवघर जिसका सैंपल पटना में कलेक्ट किया गया था एक, दुमका जिसका सैंपल पटना में कलेक्ट किया गया था एक, ईस्ट चंपारण तिरासी, गया इक्यानवे, गोपालगंज पचहत्तर, जमुई उनतीस, जहानाबाद चौवालीस, कैमूर सैंतीस, कटिहार नब्बे, खगड़िया चौहत्तर, किशनगंज ग्यारह, लखीमपुर जिनका सैंपल पटना में कलेक्ट किया गया था एक, लखीसराय चार, मधेपुरा तैंतीस, मधुबनी इक्यासी, मुंगेर छियालीस, मुजफ्फरपुर उनसठ, नालंदा एक सौ उन्नीस, नवादा छत्तीस, पलामू झारखंड के हैं, उनका भी पटना में सैंपल कलेक्ट किया गया था एक, पटना चार सौ साठ, पूर्णिया अस्सी, रांची जिनका सैंपल पटना में कलेक्ट किया गया था दो, रोहतास एक सौ सत्रह, सहरसा चौरानवे, समस्तीपुर तिरासी, सारण बहत्तर, शेखपुरा छत्तीस, शिवहर सात, सीतामढ़ी बासठ, सिवान उनसठ, सुपौल इक्यावन, वैशाली एक सौ इकतीस, वेस्ट चंपारण पैंतालीस। इस तरह आ, पिछले 24 घंटे में पूरे बिहार से सत्ताईस सौ बासठ नए संक्रमित मरीज मिले हैं। जांच बढ़ने के साथ ही और मरीजों की संख्या बढ़ने के साथ ही बिहार का रिकवरी रेट नीचे गिर गया है, चौंसठ परसेंट से भी नीचे आ चुका है, जो कि पहले कुछ दिन पहले अड़सठ और सड़सठ परसेंट पर था, वो अब गिरकर लगभग तिरसठ दशमलव नौ सात प्रतिशत पर आ चुका है। पिछले 24 घंटा में जो ठीक हुए मरीज हैं उनकी संख्या है ग्यारह सौ चौंसठ, जबकि कुल अब तक ठीक हो चुके जो मरीज हैं उनकी संख्या है छत्तीस हजार छह सौ सैंतीस। और बिहार में पिछले 24 घंटा में पैंतीस हजार छह सौ उन्नीस जांच किए गए हैं। एक नज़र उस पर भी डाल लेते हैं कि किस जिले में मरीजों की कितनी संख्या हो गई है। अररिया सात सौ तीन, अरवल पाँच सौ पंचानवे, औरंगाबाद एक हज़ार इकहत्तर, बांका सात सौ दस, बेगूसराय उन्नीस सौ अठारह, भागलपुर अट्ठाईस सौ आठ, भोजपुर सोलह सौ तिहत्तर, बक्सर ग्यारह सौ अड़सठ, दरभंगा नौ सौ गया तेईस सौ, गोपालगंज ग्यारह सौ तेरह, जमुई आठ सौ बानवे, जहानाबाद नौ सौ अड़सठ, कैमूर पाँच सौ पचहत्तर, कटिहार बारह सौ छियासठ, खगड़िया बारह सौ चौरासी, किशनगंज सात सौ छियानवे, लखीसराय सात सौ तिरानवे, मधेपुरा सात सौ अठहत्तर, मधुबनी बारह सौ सड़सठ, मुंगेर ग्यारह सौ उन्नीस, मुजफ्फरपुर पच्चीस सौ अट्ठारह, नालंदा तेईस सौ पचासी, नवादा चौदह सौ चौवालीस, पश्चिम चंपारण पंद्रह सौ इक्कीस, पटना नौ हज़ार आठ सौ चौबीस, पूर्वी चंपारण तेरह सौ बिरासी, पूर्णिया तेरह सौ चौंसठ, रोहतास बाईस सौ पंचानवे, सहरसा आठ सौ, समस्तीपुर चौदह सौ नौ, सारण सत्रह सौ अट्ठाईस, शेखपुरा छः सौ छब्बीस, शिवहर तीन सौ छब्बीस, सीतामढ़ी छः सौ छियानवे, सिवान सोलह सौ सत्रह, सुपौल एक हज़ार इक्कीस, वैशाली पंद्रह सौ पंद्रह। इस तरह संतावन हज़ार दो सौ सत्तर कुल मामले हैं बिहार के, जिसमें से छत्तीस हज़ार छः सौ सैंतीस डिस्चार्ज होकर घर जा चुके हैं। तीन सौ बाईस लोगों ने अब तक कोरोना से अपनी जान गंवाई है, जबकि बीस हज़ार तीन सौ दस केस अब भी पूरे बिहार में एक्टिव है। बिहार में पिछले 24 घंटे में जांच काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई है और पैंतीस हज़ार को पार कर चुकी है, लेकिन इसमें एक थोड़ी सी समस्या है। समस्या यह है कि रैपिड एंटीजन किट की जो जांच है वो बढ़ी है, आरटीपीसीआर टेस्ट नहीं बढ़ाया गया है, वो बहुत कम हो रहा है बिहार में। हालांकि इसके आंकड़े नहीं मालूम है कि रैपिड एंटीजन कितने हो रहे हैं और आरटीपीसीआर कितने हैं, लेकिन जब से रैपिड एंटीजन बिहार में आया है जाँच उसी समय से बढ़ी है, तो अंदाज़ा लगाना मुश्किल नहीं है कि हर जगह रैपिड एंटीजन किट से ही टेस्ट हो रहा है। लेकिन रैपिड एंटीजन किट का जो रिपोर्ट है जांच का, वो थोड़ा हमेशा संशय में रहता है कि पता नहीं यह जो है वो रिपोर्ट सही है या नहीं, क्योंकि पॉजिटिव मामलों में तो ये सही दिखता है कि चलिए पॉजिटिव है, इनका इलाज शुरू किया जाए, लेकिन जब वो निगेटिव दिखाता है तो उसको कंफर्मेशन के लिए आरटीपीसीआर टेस्ट हमेशा कराया जाता है। डॉक्टर की ये सलाह है कि जब भी आप रैपिड एंटीजन से टेस्ट कराएं तो अगर आपका निगेटिव आता है तो कंफर्म होने के लिए कि आपको कोरोना नहीं है, इसके लिए आरटीपीसीआर टेस्ट जरूर कराएं। तो वो जो है आरटीपीसीआर वो एक सफल रिपोर्ट देती है, सही रिपोर्ट देती है। तो ज़रूरी है बिहार में कि आरटीपीसीआर टेस्ट को बढ़ाया जाए, क्योंकि इसके लिए दिल्ली में भी जो ये मामला है ये ऐसा हुआ था, इस तरह की बातें आई थी, तो हाईकोर्ट ने दिल्ली सरकार को फटकार लगाई थी कि आप रैपिड एंटीजन किट का जो टेस्ट है वो बढ़ा रहे हैं, आरटीपीसीआर नहीं बढ़ा रहे हैं। तो दिल्ली सरकार को इस पर काफ़ी बड़ी ज़्यादा फटकार लगाई गई थी और उसके बाद से दिल्ली सरकार ने आरटीपी आरटीपीसीआर जो टेस्ट है इसे बढ़ाया था। तो बिहार सरकार के लिए भी ये जरूरी है कि वो आरटीपीसीआर टेस्ट को ज़्यादा महत्व दे रैपिड एंटीजन किट के तुलना में। हालांकि रैपिड एंटीजन किट जो है वो जो जाँच है वो कहीं ना कहीं सहायक जरूर होती है और मरीजों को खोजने में यह कहीं ना कहीं आपको योगदान जो है वो ज़रूर देती है, मदद ज़रूर करती है। लेकिन फिर भी क्योंकि यह कोरोना है जो कि अब फैलता है बहुत तेज़ी से है, एक दूसरे के छूने से भी फैल सकता है, हवा जो एयर ड्रॉप है उससे भी फैल सकता है। तो इसलिए ज़रूरी है कि प्रत्येक मरीज़ को पकड़ा जाए कि कोई भी मरीज़ बचे नहीं, कोई भी मरीज़ का कोई भी रिपोर्ट गलत नहीं हो और उसके वजह से, गलत रिपोर्ट की वजह से मामला जो है वो ज़्यादा गंभीर ना हो जाए। इसलिए ज़रूरी है कि आरटीपीसीआर टेस्ट बिहार सरकार उस पर ध्यान दे। आज की यह खबर है और फिलहाल के लिए इतना ही। खबरों में बने रहने के लिए देखते रहिए Bihari news. धन्यवाद।